Hello friends, INVESTFOREVER में आपका एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक पर्टिकुलर कंपनी, ओके, जिसका नाम है ईरम फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड। इसके रिजल्ट आ चुके हैं, ओके, और मैंने यहाँ पर कुछ दिन पहले यहाँ पर वीडियो बनाई थी, ओके, उस टाइम मैंने यहाँ पर ये पर्टिकुलर स्टॉक्स आपको दिया था और आपको बताया भी था। तो काफ़ी लोगों के यहाँ पर कमेंट भी आए थे कि अगर रिजल्ट आए तो प्लीज़ यहाँ पर उन्हें इंटीमेट कर दिया जाए, तो उसी के लिए यहाँ पर ये पर्टिकुलर वीडियो बनाई जा रही है। और ईरम के हम रिजल्ट देखेंगे, जानेंगे, शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर देखेंगे, आ, क्या करना चाहिए उससे रिलेटेड बातें करेंगे, मैं क्या करने वाला हूँ उससे रिलेटेड बातें करेंगे। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए और इस तरीके की वीडियो आपको फौरन तौर पर मिलते रहे इसलिए ऑल के नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिए। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, एज वेल एज यहाँ पर पर्टिकुलर नंबर दे रखा है, इस नंबर पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो, हमारे फाइनेंशियल सर्विसेज का लाभ उठा सकते हैं। कोई क्वेरीज हो कमेंट करिए और जितना हो सके सपोर्ट और लाइक करें, क्योंकि बहुत मेहनत से यहाँ पर आपके लिए वीडियोस बनाई जाती है, स्टॉक को चुना जाता है और वीडियो लाई जाती है, तो इसलिए हमें सपोर्ट करें, लाइक करें। तो आइए एक वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ, ईरम ईरम यहाँ पर एक अच्छा स्टॉक्स यहाँ पर नजर आता है और लगभग साठ परसेंट के आसपास ये शेयर यहाँ पर गिर चुका है। अगर ये अपने ऑल टाइम हाई तक जाता है तो याद रखिएगा लगभग डेढ़ सौ परसेंट के रिटर्न मिलते हुए नजर आते हैं। कुछ टाइम पहले मैंने आपको एक ऐसा ही स्टॉक्स बताता, बताया था, यहाँ पर आप देखेंगे एम क्लाउड के नाम से इसे जाना जाता है, इस पर्टिकुलर स्टॉक्स को मैगलानिक क्लाउड, इस स्टॉक्स को बताते हैं। यहाँ पर एक सौ अड़सठ परसेंट के रिटर्न यहाँ पर मिलते हुए नजर आए और on the basis of this यहाँ पर ही बताया था, बट यहाँ पर अभी तक इसके रिजल्ट नहीं आया है। बट यहाँ पर हम इसकी बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं ईरम की। ईरम फार्मास्यूटिकल्स ये बीएसई का स्टॉक्स है। बीएसई में ऐसे बहुत सारे आपको मल्टी बैगर मिलेंगे जो कि एक रुपए से लेकर डेढ़ सौ रुपए तक शेयर पहुंच चुके हैं और मल्टी बैगर रिटर्न्स अच्छे खासे पैसे बनाए हैं। इस शेयर ने भी उसी तरीके से यहाँ पर आपके पैसों को बनाया है। चार रुपए का स्टॉक्स यहाँ पर अब लगभग ये तो स्प्लिट के बाद यहाँ पर नजर आ रहा है दस रुपए पे, वरना एक बेहतरीन यहाँ पर rally, upper circuit, lower circuit, operator active activity यहाँ पर रहती है और एक अच्छे खासे वॉल्यूम यहाँ पर नजर आते हैं और एक अच्छी खासी गिरावट हो चुकी है और यहाँ पर एक कंसोलिडेशन फेज में है। क्या करना चाहिए उससे रिलेटेड बाद में बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर इसके रिजल्ट देख लेते हैं। तो कंपनी के बारे में पहले कुछ जान लेते हैं, रिजल्ट तो हम आएंगे रिजल्ट पे। Market cap, micro cap company है। जब वीडियो बनाया था आपको बता दिया था कि अगर गिरावट हुई तो बहुत बेहतरीन गिरावट होगी और भागेगा तो एक अच्छा खासा शेयर भागेगा और आपको सौ परसेंट के रिटर्न कब कब में दे देगा आपको खुद नहीं पता चलेगी। डेट की बात करें सेवेंटी फाइव परसेंट तक का डेट भी है। आरओसी आरओई कुछ खास नहीं है, छोटी कंपनी है तो ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं। बट पी की बात करें सात सौ छिहत्तर के पी पे चल रहा है, मतलब बहुत महंगा स्टॉक्स है, याद रखिएगा इस बात को भी। आ, तो दो का फेस वैल्यू है और छब्बीस रुपए से करेक्ट होकर दस रुपए पे चल रहा है, तो अच्छा खासा करेक्ट हो चुका है ऑन द बेसिस ये भी हमने यहाँ पर चुना था।
एज वेल एज सर्दी का टाइम चल रहा है, ओके, आपको पता ही है, और ये फार्मा का स्टॉक्स है और फार्मा में जिस पर्टिकुलर सेगमेंट में काम करता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं antibiotic drugs, anti malaria drugs, anti allergic and anti cold drugs, analgesic as well as anti pyretic and anti inflammatory drugs में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। अलग अलग यहाँ पर देख सकते हैं कैल्शियम मल्टीविटामिन्स भी बनाती हुई दिखाई देती है, गायनोकोलॉजी ड्रग्स भी एक पर्टिकुलर बनाती है, एंटीऑक्सीडेंट एंड इंजेक्शन बनाती हुई नजर आती है। तो आपको पता ही है जैसे जैसे सर्दी आती है, ओके, लोगों में खांसी जुकाम अलग, कोल्ड, अलग अलग तरीके की एलर्जी, गर्मियों में मलेरिया और अलग अलग तरीके की, तो ये हर तरीके के सेगमेंट के प्रोडक्ट्स बनाती हुई नजर आती है। और कोविड का भी यहाँ पर प्रकोप है तो ये पर, इनके प्रोडक्ट्स भी अच्छे खासे यहाँ पर बिकते हुए नजर आ सकते हैं। तो ये पर्टिकुलर शेयर कंपनी की तरफ आपको नजरें बना के रखनी है on the basis of this segment, और जिस सेगमेंट में कंपनी काम करती है ये एज वेल एज फार्मा के स्टॉक्स अच्छे खासे चल रहे हैं तो, तो भी यहाँ पर ध्यान दे सकते हैं। बट यहाँ पर रिजल्ट देखना है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि रिजल्ट देखना भी बहुत जरूरी है। और तो यहाँ पर मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखें तो कंपनी ऑलरेडी आपके स्टॉक्स को मल्टी बैगर बना चुकी है। ज़्यादा यहाँ पर हिस्ट्री है नहीं क्योंकि 2019 में ये शेयर आया, उसके बाद अच्छा खासा परफॉर्म ऑलरेडी कर चुका है। इसके अलावा क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें तो देखिए दो तरीके से रिजल्ट दिखाऊंगा, सबसे पहले यहाँ पर ही दिखाऊंगा, दूसरी चीज हम यहाँ पर इनकी यहाँ पर चलेंगे तो यहाँ पर भी इनके रिजल्ट देख लेंगे। सेल्स की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी की सेल्स, यहाँ पर सेल्स पहले 9 करोड़ के आसपास थी, फिर 2 करोड़ ही, फिर 2, फिर 8, और अभी की बात करें तो लगभग 5 करोड़ के आसपास की यहाँ पर सेल्स है। तो अगर हम यहाँ पर सेल्स देखते हैं तो ईयरली बेसिस पे सेल्स यहाँ पर देखेंगे तो जंप है अच्छी खासी, बट क्वार्टरली बेसिस पे बात करें तो क्वार्टरली बेसिस पे अच्छी खासी यहाँ पर गिरावट नजर आती है। और सेल्स में से एक्सपेंसेस निकाल के अगर हम बात करें तो यहाँ पर कंपनी ईयर ईयरली बेसिस पे तो अच्छा खासा परफॉर्म कर रही है कंपनी, एटलीस्ट यहाँ पर प्रॉफिट में है, बट क्वार्टरली बेसिस पे बात करें तो एक अच्छी खासी गिरावट यहाँ पर नजर आती है। और यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट आप यहाँ पर देख सकते हैं, जहाँ पर एक साल पहले 33 लाख रुपए के आसपास का घाटा था, वहां पर पचानवे लाख रुपए का प्रॉफिट है। बट एक क्वार्टर पहले यहाँ पर 5 करोड़ 40 लाख रुपए का प्रॉफिट था, अभी भी केवल पचानवे लाख रुपए का प्रॉफिट है। तो कुछ चीज मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ, अब ऊपर ऊपर से जिसने देखा होगा वो यहाँ ये चीजें समझेगा, बट यहाँ पर कुछ चीजें और देखनी है। यहाँ पर देखिए अदर इनकम, अदर इनकम देखेंगे तो दिसंबर लास्ट ईयर में यहाँ पर 3 करोड़ 33 लाख रुपए की अदर इनकम का यहाँ पर चीज थी। ओके, अगर ये यहाँ पर ऐड नहीं होता तो लगभग इतना ही 3 करोड़ 43 लाख का घाटा होता, और इसके कंपैरिजन में यहाँ पर अगर हम कंपेयर करते हैं तो अच्छा खासा हमें प्रॉफिट होता हुआ नजर आ रहा है। As well as other income यहाँ पर भी अगर देखेंगे क्वार्टरली बेस पे दो लाख बीस, दो करोड़ बीस लाख रुपए के आसपास है, बट इस बार की अदर इनकम जीरो है। तो इसका मतलब अगर हम यहाँ पर यहाँ पर दो दो करोड़ या तीन करोड़ भी जोड़ देते हैं तो क्वार्टरली बेसिस पे तो गिरावट फिर भी दिखाई देगी, बट स्टिल इतनी गिरावट नहीं दिखाई देगी। तो अकॉर्डिंग टू मी अगर मैं अब बात करूँ तो देखिए अदर इनकम का भी इफेक्ट पड़ता है, अदर इनकम यहाँ पर है, ओके, हर जगह है, बट यहाँ पर अदर इनकम नहीं है इस वजह से। बट यहाँ पर कंपनी स्टिल ईयरली बेसिस पे कंपनी ने अच्छा खासा परफॉर्म किया है और ईयरली बेसिस पे ही चीजों को यहाँ पर देखा जाता है। क्वार्टरली बेसिस पे चेंजेस हो सकते हैं just because of some reason, okay, but yearly basis पे अगर कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है तो उस कंपनी को एक अच्छा स्टॉक्स माना जाता है, इस चीज को याद रखिएगा। थोड़ा अब अब डिपेंड करता है कि किस तरीके के मार्जिन आए हैं, सब चीज आई है और मार्केट किस तरीके से इसे लेती है, वो सब चीज पे यहाँ पर डिपेंड करेगा। बट ऑलरेडी स्टॉक्स यहाँ पर गिर चुका है और जो स्टॉक्स ऑलरेडी गिर चुके हैं, ओके, और अच्छे रिजल्ट यहाँ पर ईयरली बेसिस पे दिया है, तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ से ज्यादा ये शेयर यहाँ पर गिरना चाहिए। इसके अलावा ईयरली बेसिस पे बात करेंगे तो कंपनी देखिए धीरे धीरे अच्छा खासा परफॉर्म कर रही है और ऐसी ही कंपनी कम मल्टी बैगर बन जाती है पता भी नहीं चलता। तो इसे थोड़ा सा टाइम आपको देना होगा। इस अगर इस पर्टिकुलर शेयर को थोड़ा सा टाइम देंगे तो अच्छा खासा रिटर्न आपको मिलेगा। यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी धीरे धीरे अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पर बटोरना शुरू कर दिया है। रिजर्व्स कंपनी के ठीक ठाक है, ओके, बट कंपनी के ऊपर बोरोइंग थोड़ी सी यहाँ पर ज्यादा दिखाई देती है। और यहाँ पर कंपनी की कैश की बात करें, कंपनी का कैश वगैरह कुछ ज्यादा खास है नहीं, बासठ लाख रुपए के आसपास ही है। और यहाँ पर देखते हैं तो आरओसी भी कुछ खास नजर नहीं आती धीरे धीरे, बट कंपनी जिस हिसाब से परफॉर्म कर रही है तो आगे चल के अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे सकती है। प्रमोटर्स की होल्डिंग, जैसे कि लास्ट मैंने एक वीडियो बनाया है, इस वीडियो को देखिएगा और मैंने आपको बताया कि कंपनी के प्रमोटर्स अच्छे खासे पैसे मार्केट से आ, आ, अपनी कंपनी से कमाते हैं। क्यों? क्योंकि कंपनी के जो प्रमोटर्स होते हैं उन्हें पता होती है कि उनकी कंपनी कैसी है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो सेवेंटी परसेंट के शेयर एज इट इज यहाँ पर सितंबर में भी देखिए, एज वेल एज नई शेयर होल्डिंग पैटर्न भी दिखाऊं तो देखिए यहाँ पर नए से नए शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी टोटल नंबर प्रमोटर्स के पास कितने हैं, सेवेंटी परसेंट। तो प्रमोटर्स ने एक भी परसेंट के शेयर अभी भी नहीं बेचे, इससे पहले भी नहीं बेचे, क्योंकि कंपनी को पता है कि उनकी कंपनी किस तरीके से है, प्रमोटर्स को पता है उनकी कंपनी किस तरीके से है। तो जितना लंबा हम इस शेयर को रखेंगे ये शेयर हमें शायद मल्टी बैगर के रिटर्न दे सकता है, तो इस चीज को याद रखिएगा। पब्लिक की बात करते हैं, पब्लिक के पास उनतीस twenty nine point nine six percent की होल्डिंग है, जो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो as as it is twenty nine point nine six percent की हिस्सेदारी यहाँ पर बनी हुई है। तो सेम शेयर होल्डिंग पैटर्न है, ओके, एज वेल एज यहाँ पर कुछ डिफरेंसेस हो सकते हैं, वो बाद में जब यहाँ पर अपडेट होगा तब हम देख लेंगे। बट यहाँ पर देखें तो दस एक परसेंट की हिस्सेदारी यहाँ पर दस हिस्सेदारी लगभग बीस परसेंट के, हाँ दस बारह परसेंट की हिस्सेदारी यहाँ पर नजर आती है। हाँ, तो यहाँ पर ज्यादा शेयर भी लोगों के पास नहीं है, उन्नीस परसेंट या कह सकते हैं पंद्रह एक परसेंट की हिस्सेदारी यहाँ पर बड़े पब्लिक के पास है। बाकी सारी होल्डिंग यहाँ पर देखेंगे, सारे होल्डिंग यहाँ पर अच्छे खासे लोगों के आसपास हाथ में दिखाई देती है, ग्यारह बारह परसेंट की।
होल्डिंग ही यहाँ पर केवल नॉर्मल पीपल के पास है। इसके अलावा यहाँ पर भी अगर देखेंगे तो आपको पता चलेगी, देखिए यहाँ पर अदर इनकम यहाँ पर दिखाने रखी है। अदर इनकम का बहुत इफेक्ट पड़ता है। अदर इनकम अगर 200-300 करोड़ भी बढ़ जाती तो यहाँ पर रेवेन्यू भी इनके इसी हिसाब से बढ़ते हुए नजर आ जाते, तो अच्छे खासे रेवेन्यू आ जाते ईयरली बेसिस पे। रेवेन्यू सही नहीं आए, बट यहाँ पर देखेंगे तो लास्ट टाइम इनके खर्चे ज्यादा थे, इस बार इन्होंने खर्चे भी उसी हिसाब से कम किए हैं, बट ईपीएस पे जो घाटे में था एक साल पहले वो पॉजिटिव है, बट क्वार्टरली बेसिस पे गिरावट है, वो सब चीज हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो करना क्या है एग्जैक्टली, अब हो सक क्या सकता है, तो देखिए मार्केट में ऑपरेटर, ये जो ऑपरेटर आज भी देखिए अपर सर्किट लगता हुआ नजर आया, ऑपरेटर पे डिपेंड करता है कि ऑपरेटर इन स्टॉक्स को कितना भगा सकते हैं, कितना कम कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर हम देखें तो कंपनी की वैल्यू कितनी है, तो कंपनी बहुत छोटी है, किसी के पास भी 100 करोड़ रुपए होंगे, इस कंपनी को जितना चाहे उतना ही से ऊपर से नीचे ले जा सकता है, नीचे से ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर ले जा सकता है। तो मुझे क्या लगता है कि एक बेहतरीन नंबर यहाँ पर पेश किया है कंपनी ने। ईयरली बेसिस पे नंबर देखते हैं तो ईयरली बेसिस पे नंबर कंपनी के काफी अच्छे हैं। इवन if यहाँ पर अगर हम बात करें अदर इनकम ऐड नहीं है और यहाँ पर अदर इनकम कुछ खास नहीं है, बट इससे पहले अदर इनकम थी। तो गिरावट की अगर बात करें तो देखिए यहाँ पर एक अच्छा खासा कंसोलिडेशन हो सकता है 10 रुपए के आसपास का। ओके, थोड़ा बहुत यहाँ पर कंसोलिडेशन होके चीजें धीरे धीरे करके यहाँ पर निकल सकती है। पहले 13 रुपए आपको इसलिए टाइम देना पड़ेगा 3 से 6 महीने, और 3 से 6 महीने देते हैं तो मुझे लगता है ये 50-60% के रिटर्न आपको देते हुए नजर आएगा। मैं क्या करने वाला हूँ, मैं शेयर को नहीं बेचने वाला हूँ। ओके, काफी बेहतरीन शेयर है और अगर थोड़ा बहुत गिरता है, अगर ये और नीचे आ, आके का मौका मिलता है तो थोड़े बहुत शेयर और एड्स में ऐड करूंगा, क्योंकि यहाँ पर एक इसी तरीके की कंपनी को ऑपरेटर जानबूझ के और गिराते हैं और गिराने के बाद फिर जब भगाते हैं तो अच्छे खासे रिटर्न हमें देते हुए नजर आते हैं। तो थोड़ा सा हमें वेट करना होगा पेशेंटली, और अगर हम पेशेंटली वेट के वेट करेंगे तो अच्छे खासे रिटर्न बनते हुए नजर आएंगे। मैं ये करने वाला हूँ, आपको क्या करना है, आप यहाँ पर अपने हिसाब से यहाँ पर ड्यू डिलीजेंस कर सकते हो, उसके हिसाब से यहाँ पर ले अपना डिसीजन ले सकते हैं। मैंने आपको बता दिया कंपनी के रिजल्ट मुझे अच्छे खासे लगे, इतने क्वार्टरली बेसिस पे बिल्कुल गिरावट थी, बट ईयरली बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा है। शेयर ऑलरेडी यहाँ पर अच्छा खासा 60% के आसपास करेक्ट हो चुका है, तो ज्यादा करेक्ट होने के चांसेस नहीं है। अगर ये शेयर यहाँ पर गिरा भी तो थोड़ा बहुत यहाँ पर गिर सकता है, शेयर 10 रुपए के आसपास आ सकता है, 1 रुपए की और गिरावट हो सकती है, बट अपसाइड पोटेंशियल रिस्क कम है, लो रिस्क हाई रिटर्न यहाँ पर दिखाई देता है। तो लो रिस्क के हिसाब से ही हमने शेयर खरीदा था, उसी हिसाब से यहाँ पर ऊपर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, जितना हो सके सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करने की कोशिश करें। या पर्टिकुलर नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। So thank you so much, God bless.